राजगड में भरातियों से भरी ट्रैक्टर टॉली पलटने से 13 लोगों की मौत हो गई हादसे में 40 लोग घायल हुए हैं जोने जुला अस्पताल लाया गया गंभी रूप से घायल 4 लोगों को बोपाल के हमीदिया अस्पताल रेफर के आगया है हादसे में मरने वाले सभी लोग राजस्थान के जालावाड और 12 जुला के रहने वाले हैं हादसा रविवार रात करीब 9 बजे राजगड जुला मुख्याले से 30 किलोमीटर दूर पीपलोधी के पास हुआ बताया जा रहा है कि जालावाड जुले के मोती पुरा से ट्रैक्टर ट्रॉली में एक बरात राजगड के कुमाल पुरा रहती पीपलोधी गाओ के पास ट्रैक्टर ट्रॉली बेकाबू होकर पलट गई साथ से पर सीम डॉक्टर मोहन यादव ने दुख जताया है उन्होंने कहा कि राजस्थान के जालावाड जुले के तेरा लोगों की आसम में मृत्यू का समाचाथ अतियंद दुखद है हम राजस्थान सरकार के संपर्क में हो और राजस्थान पुलिस भी मौकी पर पहुँच गई है राजमंत्री नराएंट सिंग जुला अस्पताल पहुचे थे उन्होंने घालों का हाल जाना और उनके इलाज के निवदेश दिये कलेक्टर हर शुदिक्षित और एसपी आदेति मिश्वा भी जुला अस्पताल पहुचे और घालों से हाथ से को लेकर जानका देगी करीब पास में आ रही थी और बॉर्डर से करीब 500 मेटर की दूरी पेड़ी पेड़ी पास में आ रही थी और बॉर्डर से करीब पांशा सो मेटर की दूरी पे ये एक्सीडेंट हुआ है ट्रॉली के ट्रेक्टर ट्रॉली के पलटने से तेरा लोगों की मृत्ती हुई है और करीब पंदरा लोग घाल है जिसमें से चार लोगों को भॉपाल रिफर किया गया है कारण के डिटेल सभी अजिए अजिए जरूर ड्राइवर की लापरवाही रही कि जो घाट वाला एरिया है पे लोगों के पास वाला वहां पे ट्रेक्टर आउट अप कंट्रोल हुआ है और पलटा है ये ओवर स्पीडिंग की वेशे भी हो सकता है आने दूसरे कारणों के वेशे भी हो सकता है इसके डिटेल इंक्वारी के बाद ही पता चले है